Hello friends, welcome to our channel. Today we are going to learn important cities by trick which are situated on the bank of river in India. तो बेसिकली इसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ मेंशन करी हैं जिन्हें हम ट्रिक से याद करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सिटी है पंजिम। पंजिम मांडवी नदी के किनारे है। तो इसे याद करने की ट्रिक है, पजामे पहनकर बच्चों ने नदी में डुबकी लगाई। तो पजामे से पंजिम एंड डुबकी से मांडवी। तो पजामे पहनकर नदी में बच्चों ने डुबकी लगाई तो पंजिम मांडवी। पजामे से याद आया, लास्ट से लास्ट ईयर 2018 में एक बुक रिलीज़ की थी by Twinkle Khanna named Pajamas are for giving. और ये जो बुक है it is based on a women who suffers from sleeping sickness, मतलब नींद ना आने की बीमारी से वो वुमेन सफ़र कर रही थी और इस पर एक बुक लिखी थी ट्विंकल खन्ना ने, pajamas are for giving. Next is Tiruchirappalli. Tiruchirappalli is situated on the bank of river Kaveri. तो गाइज इसकी मुझे एज सच कोई ट्रिक पता नहीं है, तो अगर आपको पता है तो प्लीज़ मुझे भी बताना कमेंट सेशन में कमेंट करके। Next is Agra and Delhi. Agra and Delhi both are situated on the bank of river Yamuna. तो आगरा को तो याद भी कर लोगे, आगरा में one of the seven wonder है ताजमहल, और ताजमहल यमुना नदी के किनारे है, तो Agra is situated on the bank of river Yamuna. Delhi को आपको कंफ्यूज नहीं होना है, बस आपको याद रखना है दिल्ली गंगा नदी के किनारे नहीं है, दिल्ली भी यमुना नदी के किनारे है, तो इसको याद करना है Delhi Yamuna. Next is Cuttack. Cuttack is situated on the bank of river Mahanadi. तो इसको याद करने की ट्रिक क्या है, रोड पर एक महान, एक बहुत बड़ा पत्थर है और उसको हटाने के लिए लाइक कट करना पड़ेगा, तो कट से कटक एंड महान से महानदी, तो Cuttack is situated on the bank of river Mahanadi. Next is Jabalpur. Jabalpur is situated on the bank of river Narmada. तो इसको याद कैसे करोगे, जबलपुर जबरदस्ती माँ बोल रही है बच्चे से जा यहाँ से, जबलपुर जबरदस्ती, बच्चा बोल रहा है ना माँ मैं नहीं जाऊँगा, तो ना माँ जबरदस्ती ना माँ, तो Jabalpur Narmada. Next is Ujjain. Ujjain is situated on the bank of river Shipra. तो इसको याद करने की ट्रिक क्या है, उज्जैन ओ जा सांप आया, ओ जा सांप आया शिप्रा, तो Ujjain Shipra. Next is Kolkata. Kolkata is situated on the bank of river Hooghly. इसे कैसे याद रखोगे, कोलकाता में कोल का साउंड आ रहा है एंड कोल कोयला ब्लैक कलर का होता है, और हुगली से होल, तो black hole, Kolkata Hooghly. Next is Madurai. Madurai is situated on the bank of river Vaigai. तो इसे कैसे याद रखोगे, मदुरई से मधुर एंड वैगई से वीणा, मधुर वीणा बजाई, तो मधुर वीणा बजाई और वी से वैसे भी एक ही रिवर का नाम है, तो वैसे भी आप लिंक करके याद कर सकते हो, मदुरई वीणा, मधुर वीणा, मदुरई वैगई नदी के किनारे है। Next is Hampi.
Hampi is in Karnataka, Madurai is in Tamil Nadu. तो हम्पी कर्नाटका में है और हम्पी तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। तो इसे याद करने की ट्रिक क्या है? हम्पी से हमें एंड तुंगभद्रा से तंग, हमें लॉकडाउन ने तंग कर दिया है। क्लियर? तो हमें लॉकडाउन ने तंग कर दिया है, हम्पी तुंगभद्रा। एंड गाइस तुंगभद्रा जो नाम से है एक डैम भी है कर्नाटका में। तो कर्नाटका में तीन इंपॉर्टेंट डैम है। One is this Tungabhadra, next is another is Almatti and Krishna Nagarjuna Sagar. तो ये तीन इंपॉर्टेंट डैम है कर्नाटका में, Tungabhadra, Almatti and Krishna Nagarjuna Sagar. Next is Nashik. Nashik is situated on the bank of river Godavari. अब इसे कैसे याद रखोगे? नासिक, बच्चा बोल रहा है माँ से, नासिक मुझे मारो मत, मुझे सेको मत, अपनी गोद में बिठा लो। तो नासिक गोदावरी। हाँ मुझे पता है ये कुछ अजीब ट्रिक है, बट स्टिल याद करना, याद होना चाहिए, ट्रिक कैसी भी हो इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए। Next is Manali. Manali is situated on the bank of river Beas. तो ब्यास से बीस एंड मनाली से मना लिया। तो इसे कैसे ट्रिक से याद करोगे? मैंने बीस लोगों को मना लिया मनाली जाने के लिए, मैंने बीस लोगों को मना लिया मनाली जाने के लिए, तो Manali Beas. Next is Ahmedabad. Ahmedabad is situated on the bank of river Sabarmati. और इसकी ट्रिक है, लाइफ में सब्र करना अहम है। साबरमती से सब्र एंड अहमदाबाद से अहम। तो लाइफ में सब्र करना अहम है, इंपॉर्टेंट है, तो Ahmedabad Sabarmati. Next is Ayodhya. Ram Janmabhoomi सबको पता है, सरयू नदी के किनारे है, तो Ayodhya is situated on the bank of river Saryu. Next Sabarimala. Sabarimala is in Kerala और केरला में ही पंपा रिवर है। तो कैसे याद रखोगे? सबरीमाला में आ रहा है माला एंड पंपा में आ रहा है पिरोना, पिरोना। तो आप कैसे याद करोगे इसे ट्रिक से? माला को कंप्लीट करने के लिए मोती पिरोना पड़ता है। जब मा-, माला को कंप्लीट करना होता है तो उसमें मोली मोती पिरोना पड़ता है, तो इसे याद हो जाएगा सबरीमाला पंपा। एंड पी से भी एक ही रिवर है, तो Sabarimala Pampa. Next is Lucknow. Lucknow is situated on the bank of river Gomti. अब इसे कैसे याद रखोगे? लखनऊ में आ रहा है लकी एंड गोमती से गोवा, तो इसे याद रखना, you are very lucky that you are visiting Goa. तुम बहुत लकी हो कि तुम गोवा जा रहे हो, तो लखनऊ गोमती। नेक्स्ट इज हैदराबाद। ऐसे याद रख लो, हैदराबाद की मौसी, हैदराबाद में मौसी रहती है, तो इसे याद रख ले, रख लेना, हैदराबाद मूसी नदी के किनारे स्थित है। Next is Guwahati. Guwahati is the capital of Assam. Assam and Arunachal Pradesh, ये जो नॉर्थ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, इनमें ब्रह्मपुत्र रिवर फ्लो करती है, तो गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे है।
नेक्स्ट इज कोटा. सबको पता है कोटा राजस्थान में है और राजस्थान में चंबल रिवर है, तो इसको याद कर लेना, Kota Chambal. Next is Jammu. Jammu Tawi नदी के किनारे है, तो इसको याद करने की ट्रिक ये है कि जम्मू का जो रेलवे स्टेशन है उसका नाम ही जम्मू तवई रेलवे स्टेशन है, बिकॉज जो जम्मू है वो तवई नदी के किनारे है, तो रेलवे स्टेशन का भी नाम रख दिया है Jammu Tawi railway station. Next इसमें मेंशन नहीं किया है मैंने श्रीनगर। श्रीनगर जो है वो झेलम नदी के किनारे है और जो श्रीनगर है वो जम्मू कश्मीर में है, और जम्मू कश्मीर हमेशा डिस्प्यूटेड एरिया रहता है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, तो हम हमेशा उसे श्रीनगर को झेल, सॉरी जम्मू को झेलते हैं, सॉरी पाकिस्तान को झेलते हैं, तो झेलम श्रीनगर, तो श्रीनगर झेलम नदी के किनारे है। Next is Surat. Surat Tapi नदी के किनारे है, तो इसे कैसे याद रखोगे? अपनी सूरत जो है, अगर हम सूरज में जाएंगे तो हमारी जो स्किन है, सूरत है, वो तप जाएगी, गर्म हो जाएगी, तो Surat Tapi. Next is Haridwar. Haridwar Ganga नदी के किनारे है, पता है हरिद्वार वाराणसी ये सब गंगा नदी के किनारे हैं। Next is important Kumbh Mela. कुछ कुंभ मेला मैंने यहाँ पर मेंशन किए हैं जगह के जो इंडिया में मनाया जाता है। तो कुंभ मेला चार जगह पर होता है इंडिया में बेसिकली, हरिद्वार गंगा नदी के किनारे,
उज्जैन शिप्रा नदी के किनारे एंड नासिक गोदावरी नदी के किनारे और प्रयागराज जिसका नाम अब इलाहाबाद से प्रयागराज कर दिया है वो गंगा नदी के किनारे। तो इंडिया में इन चार जगह कुंभ मेला मनाया जाता है और ये जो कुंभ मेला है वो हर चार साल बाद अलग अलग जगह मनाया जाता है। मतलब अगर एक बार हरिद्वार में कुंभ मेला लग गया तो फिर उज्जैन में चार साल बाद लगेगा, नासिक में फिर नेक्स्ट चार साल बाद लगेगा और प्रयागराज प्रयागराज में नेक्स्ट चार साल बाद लगेगा। तो अलग अलग जगह तो कुंभ मेला हर चार साल बाद लगाया जाता है, लेकिन अगर एक जगह कुंभ मेला दोबारा आना है तो वो साइकिल रिपीट होगी और फिर उस जगह कुंभ मेला बारह साल बाद लगेगा। मतलब अगर हरिद्वार में एक बार कुंभ मेला लग गया तो नेक्स्ट टाइम वो हरिद्वार में ही हर बारह साल बाद लगेगा। क्लियर? और जो 2019 का कुंभ मेला है वो प्रयागराज गंगा नदी के किनारे लगा था 2019 में कुंभ मेला, और अब ये जो 2021 का कुंभ मेला है ये हरिद्वार में लगेगा। क्लियर? तो गाइज इसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज़ मेंशन की हैं जिन्हें हम, जिन्होंने जो हमने ट्रिक्स याद की हैं। और अगर आपको ये पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। And I hope you like this video, so please like, support and subscribe to my channel. Thank you. और एक और बात, हम मार्च के करंट अफेयर भी जल्दी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी 2020 के। So thank you.